किसान आंदोलन चल रहा है,
बिल्कुल चल रहा है,
जीटी रोड जाम है, मगर सरकार को लगता है कि ये नाजायज हो रहा है, ऐसा क्यों?
बिल्कुल जाम है। सरकार को तो नाजायज लगना ही है, जब वो अपने नाजायज कानूनों को जायज बताने में विश्वास रखती है तो उनको तो लगना ही है कि भाई हम नाजायज कर रहे हैं। दरअसल हम अपने हकों के लिए दिल्ली के दरवाजे पर पहुंचे हैं, मजबूर हो चुके हैं।
सर क्या हक, क्या डिमांड क्या है किसानों की, डिमांड है क्या?
हमारी देखिए, पहले भी व्यवस्था पचास साठ सत्तर साल से चलती आ रही है सरकारी खरीद की। हमें सरकारी खरीद चाहिए। हमारी जो लोकल मंडी सिस्टम है ना, उस पे आँच नहीं आनी चाहिए। आप ठीक है, बराबर टैक्स सिस्टम कर दो पूरे इंडिया के अंदर। व्यापारी जो बाहर भी अगर माल खरीदता है उससे भी आप वो टैक्स वसूल करो, ताकि रेट के अंदर
नहीं, सरकार इस टॉपिक को मान चुकी है, अमेंडमेंट करने को मान चुकी है।
नहीं, ये बात लिखित में जब तक देने को तैयार या कौन अमित शाह?
नहीं, लिखित में सरकार दे चुकी है, अमित शाह ने खुद लिखित में भेज दिया है।
जिस टाइम चीफ, जिस टाइम प्राइम मिनिस्टर साहब अपने उसमें अमेंडमेंट कर देंगे, संसद का अधिवेशन बुलाएं, प्रॉपर तरीके से बिल के को अमेंड करें, तब तो हम मान लें कि भाई सरकार की नीयत सीधी है। कभी अमित शाह कह देता है, कभी कोई कह देता है कि हम एमएसपी देने को तैयार हैं। एमएसपी देने को तैयार हैं तो आप अमेंडमेंट क्यों नहीं लाते? जब आपको बिल लाने की इमरजेंसी में इतनी जल्दी थी तो आप इसको भी तो ला सकते हैं बिल के तौर पे।
नहीं, सरकार तो कह रही है कि अमेंडमेंट क्या, जो नो अमेंडमेंट सरकार ने बोले हैं, इसके बाद क्या किसान मान जाएंगे? इसका लिखित में आश्वासन किसानों ने नहीं दिया अभी तक। किसानों की मांग अलग और अलग अलग आई जा रही है।
देखिए, इस स्थिति के लिए मजबूर किसने किया? दो महीने तक पंजाब के अंदर आंदोलन चलता रहा, सरकार ने उनकी सुध नहीं ली। अब बोतल से जिन बाहर आ गया, अब दोबारा बोतल के अंदर जिन को वापस लाना भी तो उतना ही मुश्किल है। अब इतना हमारा शोषण हो चुका था किसानों का, तो डिमांडें तो थी, वो दबी हुई थी, लेकिन सरकार ने हमें मजबूर कर दिया दिल्ली के दरवाजे पर आने के लिए।
अब दरवाजे पे आके डिमांड तो है, डिमांड जो आप लोग बता रहे हैं वो डिमांड सरकार पूरे करने को राजी हो चुकी है। इसके अलावा कोई और डिमांड है? सरकार तो ये पूछ रही है, डिमांड ही नहीं कोई बताया पा रहा।
मैं, मैं आपको ना एक छोटा सा उदाहरण देता हूँ। लॉर्ड वेवेल के आगे नौ रुपए मन की डिमांड रखी छोट सर छोटू राम ने, लेकिन लॉर्ड वेवेल ने मना कर दिया। तो उसने, जिसने मंडी सिस्टम भी चौधरी छोटू राम की देन है हमारे पंजाब के अंदर, तो लॉर्ड वेवेल ने मना कर दिया। वो मीटिंग छोड़ के आ गए। उसने कहा कि हम अपनी सेना में अपने हरियाणा पंजाब, उस टाइम तो हरियाणा तो था ही नहीं खैर, पंजाब के जवानों को वापस बुला लेते हैं और अपनी खड़ी गेहूं की फसल को आग लगा देते हैं। तो ये कह के वो मीटिंग छोड़ के बाहर आ गया।
तो बाहर आके उसके पीछे पीछे लॉर्ड बेवल ने अपना आदमी भेजा कि भाई हम आपकी बात मानने के लिए मंजूर है। उसने आठ रुपए मन के बजाय बोला दस रुपए मन। अब वो कहने लगा कि भाई आप तो आठ मांग रहे थे अंदर तो। ने बोला दो रुपए मणि दांत की साई है। ये दांत की साई है जब हम यहाँ आ लिए, समझ रहे हैं आप बात, जब हम आ लिए यहाँ तो हमारी जो सी और मांगे हैं वो थोड़ी सी तो बढ़ेंगी जो दबी हुई मांगे थी। तो मेन कारण ये है कि हमें मजबूर ही क्यों किया घर से निकलने के लिए, ऐसे कानून लाने की।
अंत क्या अब इसका अंत क्या देखो, दिल्ली की जनता भी परेशान हो रही है और जहाँ आए किसान भी परेशान, आज नहीं तो कल होगा।
देखिए हम तो हम तो
देखो
समाधान हर चीज का होता है।
नहीं, हम तो पिछले साठ सत्तर साल से कृषि नीति से वैसे ही परेशान थे, ठीक है। आज चलो दिल्ली को परेशानी हो रही है, हम तो खेत में भी परेशान हैं। हमारे हमारी दादी पाँच पाँच किलो चांदी के गहने, पाँच पाँच किलो चांदी के गहने और एक एक किलो सोना पहनती थी। हमारी माँ और की शादी में वो तोड़िया में आ गई बात। आज किसान की ये हालत हो गई है कि उसके दो रोट जून की रोटी भी ढंग से और अपने बच्चों को ढंग की एजुकेशन नहीं दे पा रहा। तो ये गिरती आर्थिक स्थिति के लिए वैसे तो पिछली सरकारें भी उतनी जिम्मेवार है जितनी आज की सरकार, लेकिन आज की मौजूदा सरकार ने तो सीधा सीधा हमारे ना इस जो जमीन हमारी असेट है या जो हमें अपनी औलाद से भी प्यारी है, जिसके लिए हम अपने का खून अपना खून बहा देते।
सवाल कर, आपसे एक सवाल करता हूँ कि यही ऐसा आंदोलन आज से 20 साल पहले, 25 साल पहले जब गुड़गांवा की जमीन ली जा रही थी और गुड़गांव बढ़ाया जा रहा था, तभी कहा था किसान क्या करेगा, मगर आज वो, वो द्वारका का किसान, वो गुड़गांवा का किसान, वो आज खुशहाल है, रईस है, अमीर है, फॉर्च्यूनर गाड़ियों में, बड़ी गाड़ियों में घूम रहा है।
हाँ, वो बात आपकी ठीक है क्योंकि उनकी बाजार भाव के अनुसार उनकी जमीनें बिक गई थी, इसीलिए वो गाड़ियों में घूम रहे घूमे वो कुछ दिन लोग, लेकिन अल्टीमेटली क्या हुआ आखिर में उनके साथ? आज उनके बस जिनकी बस सर्विसेज चलती थी, ट्रक चलते थे, बिक बिका के कुछ उन्होंने दारू में उड़ा दिए, कुछ अपनी ऐश परस्ती में उड़ा दिया, आज वो सड़क पे हैं। हम तो अपनी जमीन को बचाना चाहते हैं, हम अपनी जमीन बचाने के लिए आए हैं यहाँ, और हमारा इससे बड़ा कोई उद्देश्य नहीं। इसके लिए तो चाहे हमें दिल्ली से लड़ भी जाना पड़े, दिल्ली कब कब नहीं घेरे में आई, हम जब तक घेरा नहीं उठाएंगे जब तक कि दिल्ली हमें पूरा विश्वास नहीं दे देती कि हम आपके साथ खड़े हैं। बातों में खड़े होने, बातों में उलझाने और राजनीति करने मात्र से हम यहाँ से उठने वाले नहीं हैं, इतना आसान नहीं है हमें यहाँ से ही लाना। और हम हर तरह की मुसीबत सहने को तैयार है। छः छः महीने हम वैसे खेत में पड़े रहते हैं, क्या दिक्कत है हमें दिल्ली के दरवाजे में पड़े हैं तो। और हाँ, और मैं दिल्ली के सरकार को चेतावनी देना चाहता हूँ, अगर दिल्ली ने कोई ऐसी गलती की, आज हम अपनी मांगे बिल्कुल गांधीवादी तरीके से, बिल्कुल लोकतांत्रिक तरीके से अपनी बातें रख रहे हैं। अगर उधर से कुछ दिक्कत हुई तो ये कुरुक्षेत्र का मैदान श्री कृष्ण ने चुना था, ये हरियाणा की धरती है, तो यहाँ महासंग्राम होगा। एक अगली महाभारत के लिए भी दिल्ली को तैयार रहना चाहिए। वहाँ हमारा बच्चा बच्चा कट मरने को तैयार है।